हेलो डिफेंस लवर्स, स्वागत है आप सभी का डिफेंस ज्ञान सीरीज के एक फ्रेश एपिसोड में। इंडियन आर्मी के फ्रंट लाइन ट्रूप्स के लिए ली जाएंगी 50,000 नई bullet proof jackets. Indian air force के 100 से ज़्यादा पर्सनल की रशिया में चल रही है S-400 को ऑपरेट करने की ट्रेनिंग। DRDO की एंटी कोविड ड्रग का पहला बैच हुआ रिलीज और सिंगजियांग मिलिट्री डिस्ट्रिक्ट में मजबूत कर रहा चीन अपने ग्राउंड ट्रूप्स। इंडियन आर्मी को अपने फ्रंट लाइन ट्रूप्स के लिए कम से कम 50,000 नई बुलेट प्रूफ जैकेट्स की जरूरत है और इन जैकेट्स की खरीद प्रक्रिया को स्टार्ट करने के लिए भारतीय रक्षा मंत्रालय द्वारा जून के महीने में सभी वेंडर्स के लिए रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल यानी कि RFP को जारी किया जा सकता है। इन जैकेट्स की जो खरीद प्रक्रिया है वो इसके सभी तौर तरीके और यूजर ट्रायल्स को फाइनलाइज किए जाने के बाद ही 12 से 24 महीने के टाइम पीरियड के अंदर फेज्ड मैनर में पूरी की जाएगी। बाकी इंडियन आर्मी को जिस तरह की बुलेट प्रूफ जैकेट्स चाहिए उनमें 10 मीटर की दूरी से फायर की गई 7.62 mm की आर्मर पियर्सिंग राइफल एमुनिशन और हार्ड स्टील कोर बुलेट्स को रोकने की क्षमता होनी चाहिए। और जिन बुलेट प्रूफ जैकेट्स में आर्मर पियर्सिंग एमुनिशन को भी रोकने की क्षमता है उसका वजन 10 किलोग्राम से कम होना चाहिए और जिनमें हार्ड स्टील कोर बुलेट्स को रोकने की क्षमता है उनका वजन 8 किलोग्राम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसके अलावा जैकेट की जो बाहर की टैक्टिकल वेस्ट होती है उसमें इंडियन आर्मी की न्यूली इंडक्टेड 6 और की असॉल्ट राइफल और जो प्रस्तावित AK-203 assault rifle है उनकी भी कम से कम 3 मैगजीन्स को कैरी करने के लिए पॉकेट होनी चाहिए। और इसके अलावा hand grenade, hand held radio set, tools और ऐसी अन्य एडिशनल पाउचेस को कैरी करने के लिए भी इसमें जगह होनी चाहिए। वैसे आपको बता दें कि अप्रैल 2018 में इन बुलेट प्रूफ जैकेट्स की कमी को दूर करने के लिए प्राइवेट फर्म के साथ करीब 1,86,138 बुलेट प्रूफ जैकेट्स को खरीदने के लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया था। और फिर फरवरी 2021 में minister of state for defence Shripad Naik ने पार्लियामेंट को सूचित किया था कि जो पहले बुलेट प्रूफ जैकेट्स के ऑर्डर दिए थे उनमें से अभी तक केवल 1 लाख बुलेट प्रूफ जैकेट्स ही रिसीव हुई हैं। और जबकि अभी कुछ समय पहले DRDO ने भी एक बुलेट प्रूफ जैकेट को पेश किया था और जिसको लेकर DRDO का दावा था कि इंडियन आर्मी की सभी रिक्वायरमेंट को पूरा करने में सक्षम है। और फिलहाल अभी ये स्पष्ट नहीं है कि इंडियन आर्मी ने जो ये नई 50,000 बुलेट प्रूफ जैकेट्स की रिक्वायरमेंट पेश की है ये पहले वाले ऑर्डर के माध्यम से ही पूरी होने वाली है या इसका एक अलग ऑर्डर होगा। हालांकि जिस हिसाब से इस मीडिया रिपोर्ट में बताया गया है कि रक्षा मंत्रालय इसके लिए रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल को जारी करेगी तो इससे तो ऐसा लगता है कि ये बुलेट प्रूफ जैकेट्स का एक अलग ऑर्डर होने वाला है जो खास तौर पर केवल फ्रंट लाइन ट्रूप्स के लिए ही होगा। हमारी अगली खबर है जम्मू कश्मीर से, जहां आज अर्ली मॉर्निंग श्रीनगर में जम्मू कश्मीर पुलिस इनपुट्स के आधार पर एक जॉइंट ऑपरेशन लॉन्च किया गया था और इस ऑपरेशन में अभी तक 2 आतंकियों को ढेर किए जाने की रिपोर्ट सामने आई है।
यानी कि इन दोनों आतंकियों को इनकी हुरों के पास सफलतापूर्वक डिलीवर कर दिया गया है और ये आतंकी अपने पीछे 2 पिस्टल, एक हैंड ग्रेनेड और 3 under barrel grenade launcher grenade को छोड़ गए हैं और डिलीवरी सक्सेसफुल होने के बाद ये ऑपरेशन पूरा हो गया है। इसके अलावा अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा के ऊपर एक सस्पेक्टेड पाकिस्तानी ड्रोन को होवर करते हुए स्पॉट किया गया है और इस ड्रोन को स्पॉट किए जाने के बाद फिर भारत की फोर्सेस की तरफ से एक सर्च ऑपरेशन लॉन्च किया गया था, ये चेक करने के लिए कि कहीं इस ड्रोन का इस्तेमाल भी वापस से भारत के टेरिटरी में कोई आर्म्स को ड्रॉप करने के लिए किया गया है या नहीं। हालांकि फिलहाल इस सर्च ऑपरेशन के दौरान कोई भी सस्पिशियस ऑब्जेक्ट बरामद नहीं हुआ है। और जबकि अभी 2 दिन पहले ही सांबा सेक्टर में सीमा के पास से हथियार भी सीज हुए थे, जो कि संभावित रूप से ड्रोन्स का इस्तेमाल करके ही पाकिस्तान से भारत के क्षेत्र में लाए गए थे। और जैसा कि कल के डिफेंस अपडेट में हमने आपको बताया था कि सीमा के पास रहने वाले सिविलियंस ने एक येलो कलर की लाइट को स्पॉट किया था, फिर जिसके बाद उन्होंने एजेंसीज को इसकी जानकारी दी थी। तो माना जा रहा है कि इस लाइट का कनेक्शन भी इसी ड्रोन से है जो कि सीमा के ऊपर होवर करता हुआ स्पॉट हुआ था। बाकी एक रिपोर्ट यह है कि दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने 22 फरवरी को जो अलकायदा के एक मेंबर को गिरफ्तार किया था, तो अब इस मामले का जो इन्वेस्टिगेशन पीरियड है उसे 2 और महीने तक बढ़ाने के लिए दिल्ली कोर्ट की तरफ से मंजूरी मिल चुकी है। यानी कि दिल्ली पुलिस को 2 और महीने की मोहलत मिली है इस पूरी इन्वेस्टिगेशन को कंप्लीट करने के लिए। इंडियन आर्मी की जो 10+2 TES यानी कि टेक्निकल एंट्री स्कीम है, अब इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में कुछ बदलाव किए गए हैं और ये बदलाव खास करके इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में है। अभी तक होता यह था कि इस TES entry के लिए अप्लाई करने के लिए आपके पास केवल 12th में PCM यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स इन 3 मेन सब्जेक्ट का होना अनिवार्य था। लेकिन अब इसमें बदलाव ये किए गए हैं कि इस एंट्री के लिए अप्लाई करने के लिए अब कैंडिडेट्स के पास 10+2 में PCM के साथ साथ JEE mains परीक्षा का भी क्वालिफाई होना कंपलसरी है। यानी कि जिन कैंडिडेट्स ने 10+2 में PCM के साथ JEE mains की एग्जाम भी क्लियर किया है, केवल वही अब इस एंट्री के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो बदलाव हुए हैं ये अगले बैच से ही लागू हो जाएंगे। और जिन्हें नहीं पता है उन्हें बता दें कि TES एक डायरेक्ट एंट्री है और इसमें NDA exam की तरह कोई रिटन एग्जाम नहीं होता है, बल्कि इस एंट्री में कट ऑफ के बेसिस पर एलिजिबल कैंडिडेट्स को डायरेक्ट SSB interview के लिए बुलाया जाता है। और इस एंट्री के जरिए अब इंडियन आर्मी की टेक्निकल ब्रांच जैसे कि सिग्नल कोर, इंजीनियरिंग कोर और EME branch में शामिल हो सकते हैं। बाकी अगर आप में से कोई ऐसा है जिन्हें नहीं पता है कि इंडियन आर्मी को ज्वाइन करने के क्या क्या तरीके हैं और कौन कौन सी एंट्रीज हैं, तो उन्हें हम बताना चाहेंगे कि हम इन सभी एंट्रीज के रिगार्डिंग ऑलरेडी वीडियोस बहुत पहले बना चुके हैं। आपको बस करना यह है कि Youtube पे जाना है, सर्च बार पे जाके लिखना है join Indian army defence squad, तो उससे रिलेटेड हमारी सारी वीडियोस आपकी मोबाइल स्क्रीन पर आ जाएंगी। और इसी तरह अगर आपको इंडियन एयरफोर्स या इंडियन नेवी की एंट्रीज के बारे में जानना है तो प्रोसीजर बिल्कुल सेम है, बस आपको सर्च बार पर जाकर ज्वाइन इंडियन आर्मी की जगह ज्वाइन इंडियन एयरफोर्स या ज्वाइन इंडियन नेवी लिख के उसके आगे defence squad लिखना है। बाकी उसके रिलेटेड जो भी वीडियोज़ हैं वो आपके सामने आ जाएंगी। और बाकी यहाँ तक वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि इसको लाइक करने के लिए आपको JEE clear करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली लाइक कर सकते हैं।
कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने शिनजियांग मिलिट्री डिस्ट्रिक्ट में तैनात उनकी ग्राउंड यूनिट्स को मॉडर्नाइज करने के अपने एफर्ट को और तेज कर दिया है। आप में से अधिकतर लोग ये बात जानते होंगे कि जो ये शिनजियांग मिलिट्री डिस्ट्रिक्ट है ये चीन की वेस्टर्न थिएटर कमांड का ही एक हिस्सा है, वही कमांड जो कि भारत के साथ लगी सीमा पर डील करती है। और रिपोर्ट्स का दावा है कि जो सीमा पर भारत और चीन के बीच तनाव शुरू हुआ था, इसके बाद ही चीन ने अपनी शिनजियांग मिलिट्री यूनिट्स को और मॉडर्नाइज करने की कोशिश शुरू कर दी थी। और कुछ का ये दावा है कि शिनजियांग मिलिट्री डिस्ट्रिक्ट में चीन के करीब 50,000 से 60,000 के आसपास आर्मी ट्रूप्स मौजूद हैं, तो वहीं कुछ ये भी दावा करते हैं कि यहाँ पे करीब 70,000 के आसपास ग्राउंड ट्रूप्स हैं। बाकी इसके अलावा एक रिपोर्ट ये है कि S-400 air defence system को ऑपरेट करने के लिए इंडियन एयरफोर्स के करीब 100 से ज़्यादा पर्सनल रशिया में ट्रेनिंग ले रहे हैं। और जैसे कि रशियन ऑफिशियल्स की तरफ से कई बार ये बात कंफर्म की गई है कि इस साल के अंत से भारत के लिए S-400 air defence system की डिलीवरी स्टार्ट हो जाएगी। और सोर्सेज के मुताबिक भारत का जो S-400 air defence system है उसका प्रोडक्शन रशिया में ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और उसके कई अलग अलग ट्रायल्स चल रहे हैं और जिनमें high dust and extreme weather withstanding capabilities वाले ट्रायल्स भी शामिल हैं, ताकि इस बात को सुनिश्चित किया जा सके कि ये सिस्टम भारत के क्लाइमेट में अच्छे तरीके से ऑपरेट करे। बाकी S-400 air defence system क्या है और ये भारत को क्यों चाहिए, इसका तो जवाब शायद आप में से हर किसी को अच्छे तरीके से मालूम होगा, लेकिन फिर भी अगर आप में से कोई ऐसा है जिन्हें नहीं मालूम है तो उन्हें हम बता दें कि इस टॉपिक पर हम ऑलरेडी पहले वीडियो बना चुके हैं, लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। DRDO द्वारा बनाई गई एंटी कोविड ड्रग 2DG के पहले बैच को आज रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा रिलीज किया गया है। और रिपोर्ट्स के मुताबिक इस एंटी कोविड ड्रग के पहले बैच में टोटल 10,000 के आसपास डोज तैयार की गई हैं और इसके बाद जून के महीने से हर सप्ताह लगभग 1 लाख सैशे तैयार किए जाएंगे। और हम आपको पहले बता चुके हैं कि जो ये 2DG नाम की एंटी कोविड ड्रग है ये पाउडर के फॉर्म में है जिसे आप पानी में घोलकर पी सकते हैं। और इसको लेकर दावा है कि ये पेशेंट्स की ऑक्सीजन पर से निर्भरता को कम करने में मदद करेगी और जो चाइनीज़ वायरस से इन्फेक्टेड मरीज हैं वो जल्द ही स्वस्थ भी होंगे। और इस एंटी कोविड ड्रग की सबसे खास बात यह है कि यह वायरस के साथ मिल जाता है, जिस वजह से उस वायरस की ग्रोथ नहीं हो पाती है और वो वायरस नहीं फैलता है। और वायरस के साथ मिल जाना ही इस 2DG नाम की एंटी कोविड ड्रग की सबसे खास बात है। इसके अलावा एक रिपोर्ट ये सामने आई है कि IIT Madras और अमेरिका की राइस यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्स ने मिलकर एक खास तरह के एल्गोरिथम को विकसित किया है जो कि फ्यूचरिस्टिक लेंसलेस कैमरा से एक क्लियर इमेज निकालने में मदद करेगा। और वैसे भी कहा गया है कि जो ये लेंसलेस कैमराज वाली टेक्नोलॉजी है ये मिनिएचर इमेजिंग टेक्नोलॉजी का भविष्य है, यानी कि आज के कन्वेंशनल कैमराज की तरह ही इमेजिंग कैपेबिलिटीज़ देगा, लेकिन इसका जो वज़न होगा, इसकी जो कीमत होगी वो किसी कन्वेंशनल कैमरा की तुलना में बहुत ही कम होगी। कल के जो हमारे टॉप 3 कमेंट्स हैं वो कुछ इस प्रकार है।
तो हमारे आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही, और अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देख चुके हैं तो इसे लाइक करे बिना कहीं ना जाएं। बाकी इस एपिसोड को लेकर आप अपने सजेशंस और क्वेरीज कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं, और अगर आप उनमें से हैं जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।